नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं विज्ञान का महत्वपूर्ण प्रश्न जो nmms exam में पूछा जाने वाला है। तो चलिए इस वीडियो में आपका टेस्ट लेते हैं कि आप इसमें से कितना बना पाते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, आपको चंद सेकंड का समय मिलेगा, उसमें आपको कमेंट करके जवाब देना है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, घर के विद्युत परिपथ में सुरक्षा हेतु फ्यूज तार किस प्रकार का होना चाहिए? ऑप्शन है उच्च प्रतिरोध उच्च गलनांक, निम्न प्रतिरोध उच्च गलनांक, निम्न प्रतिरोध निम्न गलनांक, उच्च प्रतिरोध निम्न गलनांक। तो क्या है सही आंसर, जल्दी से आप कमेंट करके बताएं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उच्च प्रतिरोध निम्न गलनांक। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने है, सौर ऊर्जा का स्रोत है, सूर्य के अंदर होता है, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन एवं नाभिक एवं संलयन, लेसर किरण उत्पादन। तो क्या होता है, कौन सा ऑप्शन सही है? तो जल्दी से बताएं, सूर्य के अंदर क्या होता है? तो इसका सही आंसर है नाभिकीय संलयन। आप अपना टेस्ट करें कि आप कितना बना पाते हैं। अगला प्रश्न है, वैक्सीन का आविष्कार किसने किया? तो ऑप्शन है Louis Pasteur, Antony van Leeuwenhoek, Alexander Fleming, Edward Jenner. तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर है एडवर्ड जीनर। अगला प्रश्न, चौथे प्रश्न पे चलते हैं। खाद एक प्रकार का कार्बनिक पदार्थ है, रासायनिक पदार्थ है, पौधे एवं जंतुओं के अवशेष विघटन से प्राप्त होता है, दोनों एक और तीन सही है। तो क्या होगा इसका सही आंसर, बताएं जल्दी से। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, एक और तीन दोनों सही है। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर, मलेरिया का प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन है वायु, जल, आपसी संबंध, मच्छरों द्वारा। तो मलेरिया का प्रसारण किसके द्वारा होता है, जल्दी से बताएं। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें। इसका सही आंसर है मच्छरों द्वारा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किण्वन की प्रक्रिया किसके द्वारा प्रतिपादित या आविष्कार की गई? ऑप्शन है आपके सामने अलेक्जेंडर फ्लेमिंग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, लुई पास्चर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, एडवर्ड जीनर सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका सही आंसर? किण्वन प्रक्रिया खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर है लुई पास्चर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। अब चलते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न आपके सामने है, भोपाल गैस कांड में कौन सी गैस लीक हुई थी? तो ऑप्शन आपके सामने है, तो जल्दी से कमेंट करके बताएं।
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मिथाइल आइसोसाइनाइड। चलते हैं आठवां प्रश्न की ओर। ध्वनि तरंग निम्नलिखित में से किन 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 में गमन कर सकती है? तो ध्वनि तरंग किसमें किसमें गमन कर सकती है? ऑप्शन है सिर्फ ठोस में, सिर्फ गैस में, सिर्फ द्रव में, सभी में। तो क्या होगा इसका सही आंसर? सभी में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा निर्भर करती है केवल मात्रा पर, केवल वेग पर, मात्रा और वेग दोनों पर, कोई नहीं। तो क्या होगा इनका सही आंसर? तो आप अगर कमेंट करने में देर लगता है तो वीडियो को रोक करके कमेंट करें। तो इसका सही आंसर है मात्रा और वेग दोनों पर। अगला प्रश्न है, पेट्रोल है एक दहन का अपोषक पदार्थ, अदाह्य पदार्थ, ज्वलनशील पदार्थ, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ज्वलनशील पदार्थ। अगला प्रश्न है, विद्युत धारा के किस प्रभाव का उपयोग विद्युत बल्ब में होता है? तो ऑप्शन है ऊष्मीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? ऊष्मीय प्रभाव, नंबर एक। अगला प्रश्न है, विद्युत धारा के किस प्रभाव का उपयोग विद्युत लेपन में होता है? ऑप्शन है विद्युत ऊष्मीय प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, रासायनिक प्रभाव, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? रासायनिक प्रभाव, ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, पेनिसिलिन किससे प्राप्त किया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने है, प्रोटोजोअन, बैक्टीरियम, मोल्ड और मशरूम। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मशरूम। अगला है, खून में ग्लूकोज स्तर किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो गल ग्रंथि, अग्न्याशय, वृषण, अंडाशय। तो क्या होगा इसका सही आंसर? जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है अग्न्याशय, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन ओजोन परत को प्रभावित करता है? चार ऑप्शन आपके सामने, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कालिख और धूल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, chlorofluorocarbon. अगला, निम्नलिखित में कौन जल को रोगाणुमुक्त करने के काम आता है? क्लोरीन, ओजोन, अल्ट्रावायलेट किरणें, इनमें सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरीन।
अगला प्रश्न है, अगर कोई वस्तु एक समान चाल से गमन करती है तो समय दूरी समय ग्राफ होगा। सीधी रेखा में वृत्त, इनमें से कोई नहीं, सीधी सीधी रेखा जैसा। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? सीधी रेखा में। विद्युत विभव को मापने वाले यंत्र को कहा जाता है आमीटर, वोल्टमीटर, गैल्वेनोमीटर, इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत विभव मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? वोल्ट मीटर कहते हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस ईंधन का ऊष्मीय मान उच्चतम होता है? लकड़ी, किरोसिन, एलपीजी, हाइड्रोजन। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? हाइड्रोजन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी धातु मानव रक्त में पाई जाती है? तो मानव रक्त में पाया जाने वाला धातु क्या है? लोहा। अगला प्रश्न, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु है। पारा, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम। तो क्या हो जाएगा? पारा। अगला है, अधातुओं के ऑक्साइड होते हैं। अम्लीय, क्षारकीय, उदासीन, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? अम्लीय। पेड़ पौधे कौन सी गैस का अवशोषण प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में करते हैं? Oxygen, nitrogen, carbon dioxide, hydrogen. तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? Carbon dioxide. अम्ल वर्षा के प्रमुख अवयव हैं सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? एक और दो दोनों। अगला है, शीतगृह में तापक्रम का निर्धारण है। जीरो डिग्री सेल्सियस नीचे, जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर, दस डिग्री सेल्सियस नीचे, जीरो डिग्री और चार डिग्री सेल्सियस के बीच। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? दस डिग्री सेल्सियस से नीचे। अगला है, प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो एडिसन, पास्कल, न्यूटन, आइंस्टाइन। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? न्यूटन। अगला है, निम्न में से किसी एक का प्रयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है। हरित शैवाल, लाल शैवाल, नील हरित शैवाल, उपर्युक्त सभी। तो किसका उपयोग करते हैं? उपर्युक्त सभी, यानी ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। उसके बाद है, किण्वन एक रासायनिक प्रतिक्रिया है, ऊष्म रासायनिक प्रतिक्रिया है, जैव रासायनिक प्रतिक्रिया है, प्राकृतिक प्रक्रिया है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जैव रासायनिक प्रतिक्रिया, यानी ऑप्शन सी इसका सही है। अगला प्रश्न है, डीएनए को अनुवांशिक पदार्थ कहा जाता है क्योंकि यह सभी कोशिकाओं में पाया जाता है, इनमें स्वप्रतिलिपिकरण होता है, यह गुणसूत्रों में पाया जाता है, इनका सूक्ष्म आकार। तो क्या है इसका सही आंसर, जल्दी से बताएं।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से कमेंट करें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यह सभी कोशिकाओं में पाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। मानवीय आंख के नेत्र लेंस एवं रेटिना के बीच की दूरी लगभग है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दो दशमलव आठ सेंटीमीटर। इससे पिछला जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? यह गुण सूत्रों में पाया जाता है। इसका ऑप्शन थ्री सही था। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। गर्मी के दिनों में मिट्टी के घड़े का जल क्यों ठंडा हो जाता है? क्योंकि मिट्टी ताप का कुचालक है। घड़े की सतह से जल रिसकर बाहर आता है। घड़े के रिसते हुए जल से वाष्पीकरण। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Number C. अगला प्रश्न है, अभी तक इकतीस प्रश्न कर चुके हैं, आप बताएं कितना आपका सही हो रहा है। कार्बन भूपर्पटी में उपस्थित है, तो ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट करें। तो इसका सही आंसर है पहला जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत। अगला प्रश्न है, प्रजातियों में भिन्नता के लिए प्रमुख कारक है पर्यावरण एवं लिंगीय प्रजनन, लिंगीय एवं अलिंगीय प्रजनन, उत्परिवर्तन एवं लिंगीय प्रजनन, उपर्युक्त सभी। उपरोक्त सभी, तो क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाने वाला कोशांक। रिक्तिका, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, सेंट्रियोल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राइबोसोम। अगला है, फलों तथा बीजों के निर्माण के लिए आवश्यक क्रिया। पोषण, युग्मन, युग्मन, निषेचन, विभाजन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निषेचन, यानी ऑप्शन थ्री इसका सही है। उसके बाद है, किसी एक जंतु में श्रवण शक्ति का अभाव होता है। श्रवण शक्ति मतलब होता है सुनने की शक्ति, तो किसमें अभाव होता है? गाय, सांप, चिड़िया। तो क्या हो जाएगा? सांप में। अगला प्रश्न है, सामान्य मानवीय आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है? तो जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन थ्री, पच्चीस सेंटीमीटर। मानवीय आंख के नेत्र लेंस एवं रेटिना के बीच की दूरी लगभग है। अभी क्वेश्चन पूछे तो पीछे इसका सही आंसर क्या है? नंबर एक। अगला है, मरुभूमि में मृग मरीचिका दिखलाई पड़ने का कारण है प्रकाश का वायु के विभिन्न परतों से परावर्तन, अपवर्तन, विवर्तन, व्यक्तिकरण। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर?
जल्दी से बताएं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अपवर्तन। अगला है, विद्युत बल्ब के अंदर निर्वात रहता है, हवा भरी होती है, निष्क्रिय गैस भरी होती है, हाइड्रोजन गैस भरी होती है। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, लेकिन बार बार परीक्षा में पूछा जाता है इसलिए लिए हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निष्क्रिय गैस भरी रहती है। अगला प्रश्न है, पर्णहरित इनमें से किस जीव में उपस्थित रहता है? जीवाणु, प्रोटोजोआ, कवक, शैवाल। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? शैवाल। दाद किसके कारण होता है? दाद खुजली जिसको कहते हैं, विषाणु, प्रोटोजोआ, जीवाणु, कवक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कवक के कारण। अगला प्रश्न पे चलते हैं, अमीबी पेचिश किसके कारण होता है? विषाणु, प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ एवं अमीबी, तो जीवाणु। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C. अगला प्रश्न है, पानी से भरे कटोरे में रखा सिक्का ऊपर उठा हुआ क्यों दिखलाई पड़ता है? प्रकाश के परावर्तन के कारण, प्रकाश के अपवर्तन कारण, प्रकाश के व्यक्तिकरण कारण, इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। अगर किसी व्यक्ति को दूर की वस्तुएं साफ साफ दिखलाई न पड़ती हो तो उसे किस प्रकार का दृष्टि दोष है? तो जिसको दूर की वस्तु नहीं दिखाई देता तो उसको क्या होता है? निकट दृष्टि दोष होता है। दो छड़ चुंबकों के सजातीय ध्रुव को नज़दीक लाने पर किस प्रकार का बल लगता है? तो सजातीय ध्रुव को लाएंगे तो क्या हो जाएगा? विकर्षण होगा। ठीक है, अलग अलग ध्रुव को लाएंगे तो आकर्षण होगा। अगला प्रश्न है, विद्युत पंखे में कौन सी ऊर्जा किस प्रकार की ऊर्जा में रूपांतरित होती है? यांत्रिक ऊर्जा से वायु ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा, वायु ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा। अगला प्रश्न पे चलते हैं, पशुओं के मुंह तथा खुर के रोग का मुख्य कारण है? जीवाणु, विषाणु, कीट, म्यूकर। तो इसका सही आंसर क्या है? विषाणु। अगला प्रश्न है, चारकोल के उत्पादन के लिए लकड़ी को जलाया जाता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में, कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, कार्बन डाइऑक्साइड की अनुपस्थिति में। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑप्शन थ्री। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अभी तक हम लोग उनचास प्रश्न कर चुके हैं।
ये हो चुका है। चलिए अगला लेते हैं पचासवां प्रश्न। जूट की अधिकतम पैदावार होती है बंगाल, बिहार, असम, उड़ीसा। क्या हो जाएगा? बंगाल में। अगला प्रश्न है, भोजन के संपूर्ण पाचन के लिए उत्तरदायी शरीरांग बड़ी आंत, आमाशय, यकृत, छोटी आंत। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? छोटी आंत। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, वायुमंडलीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी है केंचुआ, विषाणु, नीलहरित शैवाल, सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नीलहरित शैवाल। अगला प्रश्न है, भूमि के उर्वरता बढ़ाने के लिए इसे आवश्यक किसकी आवश्यकता होती है? तो ऑप्शन आपके सामने है कार्बन, नाइट्रोजन, कार्बन एवं नाइट्रोजन, इनमें से कोई नहीं। तो किसका आवश्यकता होगा? नाइट्रोजन का। ऑप्शन बी इसका सही है। उसके बाद हमारे मंदाकिनी की आकृति यानी मंदाकिनी गैलेक्सी की आकृति कैसी है? तो याद रखें कैसा है? सर्पिल। हमारे घरों में प्रयोग किए जाने वाले विद्युत धारा, तो अप, इसका क्या हो जाएगा? धारा किस प्रकार की होती है, उसकी आवृत्ति क्या होती है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रत्यावर्ती धारा एवं 50 हर्ट्ज। अगला प्रश्न है, पुष्पी पादपों में दोहरे निषेचन के फलस्वरूप उत्पादित अंग फल, बीज, बीजपत्र, भ्रूण। क्या हो जाएगा? बीज पत्र। अगला प्रश्न है, सूखे सेल में धन ध्रुव किसको माना जाता है? तो कार्बन की छड़ को। इस वीडियो में इतना ही।